हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अनीता किचन में। तो आज हम लेके आए हैं मलाई और मेथी से दो अलग अलग नई रेसिपी। एक आप सबके लिए किचन टिप्स खास होने वाली है और एक हेल्दी रेसिपी लेके आए हैं मेथी से। तो आइए बनाते हैं दोनों रेसिपी। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं ना, मेथी लिए हैं और इनको मिक्सी के जार में डाल देते हैं। तो हम यहाँ पे देसी वाली मेथी का यूज़ कर रहे हैं। तो ये छोटे दाने के होते हैं और हाइब्रिड वाले जो होते हैं ना, थोड़ा सा बड़े दाने के होते हैं। इनको मिक्सी के जार में डाल के ना पीस लिए हैं। तो इनको हम बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसे, हल्का सा ना दरदरा ही रखे हैं। अब इनको एक बाउल में निकालिए। यहाँ पे मैं एक कटोरी दूध डाल दी है। दूध हल्का सा गर्म ही डालिएगा, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, बस हल्का सा गर्म डाल के मिक्स करके साइड में रख देते हैं तब तक फूलने के लिए। अब चलिए हम बनाते हैं अगला टिप्स। तो क्या होता है ना, ठंड के मौसम में हमें घी बनाने में ना बड़ा मुश्किल होता है। तो आज हम लेके आए हैं ना बहुत ही आसान तरीका आप सबके लिए। ठंड के मौसम में बहुत ही ईजिली, बहुत ही आसान तरीके से घी निकल जाते हैं। तो हमने देखिए यहाँ पे जो दस दिन का मलाई रखे थे ना, अब इन मलाई को क्या करते हैं ना, बड़ी सी परात में निकाल लेते हैं। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, चम्मच एक बार मिक्स कर लेते हैं, अलग अलग कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने देखिए कर लिए हैं। अब चलिए हम कर लेते हैं इनको मिक्स। तो हम यहाँ पे इनको फेंटने के लिए, मथने के लिए लिए एक कटोरी, तो चोली पेन वाली हमने यहाँ पे कटोरी लिए। इससे क्या होगा ना, जल्दी से मक्खन हमारा बन के तैयार होगा। अब इनको मलाई में डालेंगे और घुमाते हुए हमें यानी कि पाँच मिनट के लिए घुमा लेना है इसमें। तो पाँच मिनट के लिए हमें मथना है इनको। तो यहाँ पे सबसे आसान तरीका है और जल्दी बनने वाली है और सभी के घरों में ना कटोरी होते ही होते हैं। तो इसलिए हम आज लेके आए हैं ना कटोरी से घी बनाने की रेसिपी। तो इनको हम पाँच मिनट लगातार इनको हम मिक्स किए हैं, इसी तरीके से चलाए हैं और पाँच मिनट बाद हम इनको क्या करते हैं, कटोरी को साइड में रख देते हैं, मलाई को इकट्ठा कर लेते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो हम यहाँ पे नॉर्मल पानी ही डाल रहे हैं, गर्म गुनगुना उनगुना पानी बिल्कुल भी नहीं डाल रहे हैं। हम यहाँ पे नॉर्मल पानी डेढ़ गिलास डाल दिए हैं। अब इनको क्या करते हैं ना, इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है ना, जो मलाई में मलाई रखते हैं ना, दूध जो रहता है ना साथ में चला जाता है, वो दूध आप यहाँ पे निकल जाते हैं ना, सिर्फ जो मलाई होता है ना उससे मक्खन हमारा तैयार होता है। अब इनको हम क्या करते हैं, छान लेते हैं। तो यानी कि छान के मक्खन मक्खन हमें निकालना है। इस तरीके से दबाते हुए निकालना है ताकि इसमें जो दूध होगा ना वो निकल जाएगी और सिर्फ हमें यहाँ पे मक्खन मिलेगा। और ये देखिए इतना अच्छा से हमें लड्डू के शेप में दिया मक्खन को, इससे पता चलता है ना कितना बढ़िया हमारा मक्खन निकल के तैयार हुआ है। तो हमने सारे मक्खन को यहाँ पे देखिए निकाल लिए हैं फ्रेंड्स। अब चलिए हम इनका घी बना लेते हैं। तो बहुत ही झटपट में बनाते हैं। गैस पे रख दिए, गैस को चालू कर लिए हैं। अब इनको अच्छे से मेल्ट होने देते हैं इसमें। तो अभी तो ये थोड़ा सा ठंडा है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा इनको मेल्ट होने में धीरे धीरे। तो अभी हाई फ्लेम पे ही इनको मेल्ट होने देना है।
तो यहाँ पे हम एक बार इस तरीके से चला लेते हैं। तो हमें यहाँ पे चाहिए होगा इनका चूरन। तो जैसे हमें चूरन यूज़ नहीं करना है तो होता है तो बिल्कुल भी आपको चलाना नहीं पड़ता है। जब हमें चूरन यूज़ करना होता है तो हमें इनको चलाना होता है ताकि ये चूरन नीचे से जले ना। हम बीच बीच में इनको चलाते हुए घी निकालेंगे ताकि हमें चूरन अच्छा से चूरन मिल के मिल जाए। तो देखिए हम बीच बीच में चला भी रहे हैं और देखिए चलाते चलाते बीच में घी भी हमारा बन के तैयार हो चुका है और चूरन बिल्कुल भी नहीं जला है अच्छा चूरन हमें मिलेगा। तो क्योंकि हम यहाँ पे चूरन से ही बनाने वाले हैं रेसिपी, बहुत ही खास होने वाली है। अब ये देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा घी बना है ना। तो देखिए ठंड के मौसम में इजीली बहुत ही आसान तरीके से हम घी बना के आपको बताए हैं। आप इसी तरीके से बनाइएगा, ज़रूरी ही आपका घी बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार होगा। अब इनको क्या करते हैं ना, एक डब्बे लिए हम इनमें छान के निकाल लेते हैं, इनको हम रख देते हैं साइड में। तो घी बन के तैयार हो चुका है। अब चलिए हम अगला तैयारी करते हैं। तो हम यहाँ पे चूरन ले लिए हैं। तो चूरन में जो घी बचा हुआ था ना, इनको हम अच्छे से निचोड़ के नहीं निकाले हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे थोड़ा बहुत घी चाहिए होगा। गैस को हमने देखिए चालू कर लिए हैं। अभी में जो हमने यहाँ पे रखे थे मेथी भिगो के दूध में, तो इनको हम डाल देते हैं इसमें और इसमें डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सारे चीज़ को। इन्हें हमें भूनना है तो दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लेना है। और देखिए कुछ इस तरीके से भूनने के बाद अभी हुआ है। तो यहाँ पे ना मेथी अच्छे से भीग चुका है अच्छे से, क्योंकि हमने जब शुरुआत में इनको भीगने के लिए रख दिए थे तो ये अच्छे से भीग चुका है। अब इनको हम दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे, जितना ही भूनिएगा उतना ही ज़्यादा इनसे अच्छा टेस्ट आएगा। अब यहाँ पे भूनने के बाद हम यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं, तो ज़्यादा हम नहीं डाल रहे हैं, कम ही डाल रहे हैं। तो यहाँ पे हमने काजू और बादाम जिनको हमने बारीक बारीक काट लिए, इनको डाल देते हैं। तो ड्राई फ्रूट आप चाहे तो अपने मनपसंद से ज़्यादा कम करके डाल सकते हैं। हम यहाँ पे गुड़ लिए हैं आधी कटोरी और आधी कटोरी चीनी डालेंगे, तो आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो हमारे पास ना गुड़ फ़िलहाल में ख़त्म हो गया था, बस इतना ही था। आप यहाँ पे सिर्फ़ गुड़ से ही बना सकते हैं, क्योंकि ठंड के मौसम में ना गुड़ बहुत ही अच्छा होता है, तो गुड़ में ही बनाइएगा। गुड़ हमारे पास नहीं था, थोड़ा कम पड़ रहा था, क्योंकि मेथी में ना हमें मीठा बरोबर मात्रा में चाहिए होगा, क्योंकि जैसे हम एक कटोरी मेथी लिए हैं तो आप यहाँ पे दो कटोरी कम से कम गुड़ का इस्तेमाल कीजिएगा। अब दोनों चीज़ डालने के बाद इनको हम क्या करेंगे ना, मिक्स कर लेंगे अच्छे से, चलाते हुए इन्हें हमें पकाना है। तो तीन से चार मिनट आपको लगेगा यहाँ पे, तो चलाते हुए पकाना है, ताकि ये पहले तो पानी छोड़ेगी, जैसे चीनी पिघलेगी तो ये फिर गीला होगा। इनको थोड़ा सा भूनेंगे हम ताकि ये हल्का सा सूख जाए। अब देखिए हमने यहाँ पे इनको अच्छे से चलाते हुए भून लिए है, बस इतना ही भूनना है। इनको हम क्या करते हैं ना, एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो इनको हम पहले से प्लेट में निकाल के रख देते हैं। इसके फ़ायदे क्या क्या है फ्रेंड्स, ये भी बता देते हैं हम। मेथी की लड्डू बना रहे हैं हम यहाँ पे तो इनका आप लड्डू बना के स्टोर करके रखिए या ऐसे ही आप एक एक चम्मच करके खाइएगा। बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं मेथी की लड्डू ना। आपके अगर लेडीज़ है तो लेडीज़ के बहुत ही काफ़ी सारा प्रॉब्लम होता है शरीर में, जिनको ये दूर करने में काफ़ी मदद करते हैं। तो बस इनके लड्डू हमें बना लेते हैं तो ठंडा होने के बाद ना देखिए कलर भी चेंज हो गया है। अब इनके हम लड्डू बना लेते हैं तो इसी इतना इतना हम लड्डू बना रहे हैं छोटे छोटे साइज़ में। तो आप ना सुबह खाली पेट में एक लड्डू खा लीजिएगा। अगर आपके पास दूध है तो एक गिलास दूध ले लीजिएगा इसके साथ तो बहुत ही फ़ायदे होते हैं इनके, दूध के साथ लीजिएगा तो। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, पानी के साथ ले लीजिएगा। अब ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे दोनों रेसिपी बन के तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, bye bye, कल फिर मिलेंगे।